हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज मैं share kar rahi हूँ dahi bhalle banane की recipe और बिल्कुल रुई जैसे सॉफ्ट हमारे dahi bhalle बनकर तैयार हो गए। और साथ ही इसमें डाली जाने वाली hari chutney और मीठी चटनी की भी recipe मैं share करूँगी। इतने सॉफ्ट हमारे dahi bhalle बनेंगे कि एक बार आपने इन्हें बना लिया तो बार-बार बनाने का मन होगा। तो चलिए recipe को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैं उड़द दाल और मूंग दाल दोनों को सेम क्वांटिटी में ले रही हूँ। जितनी मैंने उड़द दाल ली है उतनी ही मूंग दाल भी ली है। यदि आप चाहें तो पूरी उड़द दाल से भी भल्ले बना सकते हो, पर इन दोनों को मिक्स करके बनाने में इनका टेस्ट भी अच्छा लगेगा और ये पचने में गरिष्ठ भी नहीं होंगे। तो सबसे पहले हमें दोनों दालों को मिलाकर पाँच छः घंटे के लिए फूलने के लिए रख देना है और छः घंटे के बाद में इन्हें दो से तीन बार पानी से अच्छी तरह से धो लेना है। तो ये मैंने दाल को धो लिया है और ये अच्छी तरह से हमारी दाल फूल गई है। अब दालों को पीसकर हमें इनका पेस्ट बना लेना है और इसका टेक्सचर जो बारीक वाली सूजी होती है कुछ उस तरीके का हमें रखना है। एकदम फाइन पेस्ट हमें इसका नहीं बनाना है। और दाल को पीसते समय यदि आपको दाल में पानी कम लगे तो इसमें एक दो टेबल स्पून आप पानी डालकर इसे पीस लीजिए। तो ये मैंने सारी दाल को इस तरह से पीस कर तैयार कर दिया है और ये देखिए इस तरह से न ज़्यादा हमने मोटी रखी है और बहुत ज़्यादा हमने इसे चिकना भी नहीं पीसा है, हल्का दरदरा हमने इसका टेक्सचर रखा है। तो अब हमें दो पिंच यहाँ पर हींग डाल लेना है और स्वादानुसार नमक डाल लेना है। तो अब हमें दाल को अच्छी तरह से फेंटना है। तो इस तरह से हमें इसे हाथों से ही फेंटना है और जिस डायरेक्शन में हम दाल को फेंटना चालू करेंगे उसी डायरेक्शन में हमें लास्ट तक इसे फेंटना है। तो लगभग हमें इसे पाँच से छः मिनट तक लगातार फेंटना है और यदि आप रुक रुक कर इसे फेंट रहे हो तो लगभग आठ नौ मिनट तक इसे आपको फेंटना होगा। और जैसे जैसे हम दाल को फेंटते जाएंगे वैसे ही इसका कलर भी चेंज होता जाएगा। ये पहले थोड़ा सा डार्क कलर था और धीरे धीरे ये वाइट कलर में दिखने लगी है। तो मैंने लगभग छः मिनट तक इसे लगातार फेंट लिया है और देखिए जितनी क्वांटिटी में ये पहले दिख रही थी उससे लगभग डबल हमारी दाल दिखने लगी है। मतलब इसमें अच्छी तरह से एयर भर चुकी है और ये दाल हमारी फ्लफी हो चुकी है। तो इसे हम चेक कर लेते हैं। तो हमें एक कटोरी में पानी लेना है और थोड़ी सी दाल उसमें डालना है और दाल इस तरह से जब तैरने लगे तो समझ जाइए कि हमारी भल्ले बनाने के लिए दाल परफेक्ट फ्लफी सी हो चुकी है। और ये देखिए कितनी हल्की हमारी ये दाल हो चुकी है। अब हमें दाल को पाँच से छः मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देना है और यदि आप इसे तुरंत बनाना चाहते हो तो भी इसे बना सकते हो। अब हम भल्ले के लिए दही तैयार कर देते हैं। तो यहाँ पर मैंने घर का जमा हुआ दही दे दिया है। अब इसे हमें अच्छी तरह से फेंटना है ताकि ये अच्छी तरह से चिकना हो जाए।
और दही को थोड़ा मीठा करने के लिए हमें इसमें थोड़ी सी पिसी हुई शक्कर डाल देना है। तो मैंने यहाँ लगभग डेढ़ चम्मच इसमें शक्कर डाल दी है। आप आपके दही के हिसाब से इसमें शक्कर डाल दीजिए और दही हमारा खट्टा नहीं होना चाहिए। दही भल्ले के लिए हमें ताज़ा दही ही लेना है। अब हम दही भल्ले के लिए इमली की चटनी बनाकर तैयार कर देते हैं। तो मैंने आधी कटोरी इमली ली है और आधी कटोरी ही मैंने गुड़ ले लिया है और दोनों को पानी डालकर मैंने अच्छी तरह से छः से सात मिनट के लिए बॉईल कर दिया है। और थोड़ा ठंडा होने के बाद में मैंने इसे मैश करके इस तरह से छन्नी से छान लिया है। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो आधा चम्मच मैं यहाँ नमक डाल रही हूँ और एक छोटा चम्मच मैंने जीरा पाउडर डाला है, एक छोटा चम्मच चाट मसाला पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा छोटा चम्मच काला नमक डाला है और एक चौथाई चम्मच मैंने इसमें गरम मसाला डाला है और दो पिंच इसमें हींग डाली है। अब सभी को मिक्स कर देना है और ये हमारी चटपटी सी इमली की चटनी बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम hari chutney बना लेते हैं। तो मैंने एक कटोरी डंठल सहित धनिए को धोकर दे दिया है और चार से पाँच हरी मिर्च को बीच में से काट कर दे दिया है। चार से पाँच लहसुन की कलियाँ, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, एक मीडियम साइज़ का टमाटर थोड़े मोटे मोटे टुकड़े में काट कर दिया है। अब इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा डालना है, आधा छोटा चम्मच नमक डालना है, एक चौथाई चम्मच काला नमक, एक चम्मच शक्कर, आधा नींबू का रस। अब इन सभी को पीस कर इनका फाइन पेस्ट बना देना है और ये देखिए हमारी धनिया की चटनी भी बिल्कुल तैयार है। तो भल्ले के लिए दही और दोनों चटनियाँ बनकर तैयार है। अब हम भल्ले बना लेते हैं। अब फेंटी हुई दाल में हमें दो से तीन हरी मिर्च को बारीक काट कर डालना है और थोड़ा सा अदरक को ग्रेट कर कर डाल लेना है। इससे भल्लों का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो अब हमारी भल्ले बनाने के लिए दाल पूरी तरह से तैयार हो चुकी है। अब हमें भल्ले निकालने के लिए कुछ तैयारी कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरे में हल्का गर्म पानी कर कर रख लिया है ताकि जब हम भल्लों को तेल में से निकालेंगे तो भल्लों को हमें इसमें डालना होगा। तो अब यहाँ पर मैंने मीडियम फ्लेम पर तेल गरम कर दिया है और तेल हमारा ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। अब हमें तेल में इस तरह से छोटी-छोटी पकौड़ियाँ तल लेना है। और ये देखिए, जैसे ही हम तेल में पकौड़ियाँ डालते जा रहे हैं वह तुरंत ही ऊपर तैरने लग रही है। मतलब हमारी बहुत ही अच्छी पकौड़ियाँ बन रही है। तो जितनी भी इसमें पकौड़ियाँ आ जाए उतनी हमें इसमें डाल लेना है। और पकौड़ियाँ आप आपके हिसाब से थोड़ी बड़ी या छोटी बना सकते हो। मैं यहाँ पर मीडियम साइज़ के पकौड़ियाँ इसमें बना रही हूँ।
और ये देखिए धीरे धीरे हमारी सारी पकौड़ियाँ तैर कर ऊपर आ गई है। अब हमें इसे कड़छी से पलट देना है और इस तरह से पलटते हुए इसे हमें लाइट गोल्डन होते तक तल लेना है और इन्हें हमें मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है। गैस की फ्लेम को हाई पर बिल्कुल नहीं करना है। तो इस तरह से हमें इनका गोल्डन कलर होते तक इन्हें फ्राई कर लेना है। और ये देखिए हल्का लाइट गोल्डन कलर इनमें आ गया है। अब हमें इन्हें निकाल लेना है। और ये देखिए एकदम फुली फुली हमारी ये पकौड़ियाँ बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हमने जो गुनगुना पानी लिया था उसमें हम दो पिंच हींग डाल देंगे। और पकौड़ियों को पानी में डालने के पहले मैं आपको एक पकौड़ी तोड़ कर भी दिखा देती हूँ कि अंदर से कितनी जालीदार और ये देखिए कितनी सॉफ्ट हमारी पकौड़ियाँ बनी है। तो अब हम सारी पकौड़ियों को पानी में डाल देंगे और सेकेंड बैच की भी पकौड़ियों को उसी तरह से बनाकर तैयार कर देंगे। तो हमें सेम उसी तरह से मीडियम फ्लेम पर बाकी पकौड़ियों को भी फ्राई करके निकाल लेना है। तो ये देखिए, ये पकौड़ियाँ भी हमारी लगभग तैयार हो चुकी है। इन्हें भी अब हम निकाल लेंगे। और यदि आपकी पकौड़ियाँ ज़्यादा मात्रा में बन गई हो तो उन्हें इस तरह से डिब्बे में भर कर फ्रिज में स्टोर भी कर कर रख सकते हो। और जब भी आपका दही भल्ले खाने का मन हो, आप पानी को हल्का गर्म कीजिए और उसमें इन पकौड़ियों को डालकर छः से सात मिनट के लिए भीगने के लिए रख दीजिए। और भीगने के बाद तुरंत उससे दही भल्ले बनाकर सर्व कर सकते हो। तो ये देखिए, जो हमने पानी में भीगने के लिए पकौड़ियाँ डाली थी, वे फूल कर डबल साइज़ की हो गई है। तो इस तरह से हमें हाथ, हल्के हाथों से इन्हें निचोड़ कर पानी निकालना है और अब हम इनसे dahi bhalla chaat बनाकर तैयार करेंगे। तो सबसे पहले हम इसके ऊपर जो हमने दही तैयार किया था, उसे डाल देंगे। दही हमें अच्छे से सभी के ऊपर डाल देना है। अब हम इसके ऊपर हरे धनिए की चटनी डाल देंगे। और ये मैंने यहाँ थोड़ी थिक चटनी बनाई है, आप चाहे तो इसे भी पतला कर सकते हो। अब हमें इसके ऊपर इमली वाली मीठी चटनी डाल देना है। और यदि आप चाहे तो इसके ऊपर सेव और अनारदाने से भी गार्निशिंग कर सकते हो। अब यहाँ पर मैंने कुछ सूखे मसाले लिए हैं। तो यहाँ पर मैंने चाट मसाला, भुना जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और नमक लिया है। सभी को हम थोड़ा थोड़ा इसके ऊपर डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज का मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिख कर बताएँ। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो ये दीजिए बिल्कुल रुई जैसे सॉफ्ट दही भल्ले बनकर बिल्कुल तैयार है। तो आप भी इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगली recipe के साथ।